नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. आप सभी का Rcn News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जाता है। उसी क्रम में आज की सबसे बड़ी खबर। उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपके अच्छे नंबर आएँ और आपका सरकारी नौकरी के लिए सिलेक्शन हो जाए, आप सरकारी नौकरी पा जाएँ, अपने माँ बाप का सपना पूरा करें, तो आपके लिए अब तक का सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म ऑफर का लाभ आज ही तक आप उठा सकते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आरसीएन कूपन कोड का यूज़ करने पर आपको चार सौ उनतालीस रुपये में पूरे एक साल तैयारी करने का मौका मिलेगा। अंतिम डेट इक्कीस इकतीस अगस्त 2024 निर्धारित की गई है, यानी कि उनतीस तारीख से स्टार्ट हुआ है, इकतीस अगस्त तक आखिरी मौका सेल का लाभ उठा सकते हैं। मात्र चार सौ उनतालीस रुपये में पूरे एक साल तैयारी, अस्सी हज़ार मॉक टेस्ट, सात सौ से ज़्यादा भर्ती परीक्षा की तैयारी। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, स्टेट की कोई भर्ती हो, सेंट्रल की कोई भर्ती हो, बिहार की भर्ती हो, उत्तर प्रदेश की भर्ती, उत्तराखंड की भर्ती, किसी भी राज्य की भर्ती हो, आसानी से आप इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से चार सौ उनतालीस रुपये में पूरे एक साल तैयारी कर पाएंगे। बीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं, तीन लाख से ज़्यादा की नौकरी लग चुकी है। आपकी भी नौकरी लग सकती है अगर आप मेहनत से तैयारी करते हैं। कल आपको यही दोस्तों चार सौ उनतालीस वाला छः सौ निन्यानवे में मिलेगा। कितने में? चार सौ उनतालीस का जो आपको आरसीएन कूपन कोड का यूज़ करने पर मिल रहा है, कल आपको छः सौ निन्यानवे में मिलेगा, क्योंकि रात बारह बजे के बाद ऑफ़र समाप्त हो जाएगा। अगर आपको ऑफ़र का लाभ लेना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक है। सबसे पहले मैं बात करूंगा सत्ताईस हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। सत्ताईस हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की चर्चाएं जोरों से चल रही हैं। यह भी मांग हो रहा है कि सत्ताईस हज़ार शिक्षक भर्ती पर केवल विज्ञापन जारी न किया जाए, इसमें और पद ऐड कर दिए जाएं और कम से कम पचास हज़ार से ज़्यादा पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हो। एक बड़ी बात है कि या यूपी टेट के पहले नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी या यूपी टेट के बाद। देखिए, यूपी टेट के पहले अगर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती देंगे तो इसके लिए बवाल होगा। बवाल इसलिए होगा क्योंकि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि यूपी टेट क्वालिफाई नहीं है। पाँच साल से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन नहीं आया। बहुत से डीएलएड प्रशिक्षु यूपी टेट क्वालिफाई करने के इंतजार में हैं, विज्ञापन आए क्वालिफाई कर लें। जो लोग नहीं किए हैं क्वालिफाई, वो लोग नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती अभी नहीं चाहते हैं। तो क्या आपको लगता है कि यूपी टेट के नोटिफिकेशन के पहले ही नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आपको देखने को मिल जाएगा? मैं आपको बता दूं, इसकी उम्मीद कम है। साथ साथ UP STET की जो परीक्षा है, सुपर टेट की जो परीक्षा है, यह 2025 में होने के चांसेज हैं, उससे पहले नहीं है। और हो सकता है कि उम्र सीमा में छूट मिल जाए अगर आप लोगों ने प्रयास किया और सरकार ने आप पर ध्यान दिया तो उम्र सीमा में छूट मिल सकता है।
एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूँ, UP POLICE RE EXAM 2024 में धांधली को लेकर। देखिए, UP POLICE RE EXAM में धांधली को लेकर कोई सबूत नहीं मिले हैं, ना बाहर से कोई ऐसी खबर आई है कि परीक्षा में धांधली हुआ है। UP POLICE आरक्षी नागरिक पुलिस के 7,200 से अधिक पदों पर चयन के लिए आयोजित लिखित परीक्षा 2023 के निष्पक्ष, पारदर्शी एवं शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न होने की सभी अभ्यर्थियों को सीएम योगी के द्वारा बधाई दी गई है। परीक्षा में सहभागिता करने वाले सभी ऊर्जावान व अनुशासित युवाओं को मनोनुकूल परिणाम प्राप्त हो, सभी का भविष्य उज्जवल हो, इस हेतु जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अनंत मंगल कामनाएं की हैं। विश्व की सबसे बड़ी सिविल पुलिस परीक्षा को सफलतापूर्वक सकुशल संपन्न कराने में सहयोगी सभी जनों, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड और समस्त जनपदों के जिला प्रशासन को हृदय से आभार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया गया है। सवाल है क्या इस परीक्षा में वास्तव में धांधली हुई है? तो कोई धांधली नहीं हुई है। अगर इस तरह की अफवाह सामने आ रही है तो आने दीजिए, उस पर ध्यान ना दीजिए, क्योंकि अफवाह उड़ाने वाले उड़ाते रहते हैं। अब अंदर और बाहर में अंतर होता है, बाहर से तो कुछ नहीं दिख रहा है, एक भी प्रतिशत धांधली नहीं है, शांतिपूर्वक परीक्षा हुआ है। बाकी अंदर की बात ना मैं जानता हूँ, ना आप जानते हैं, ना आपके मन की बात जानता हूँ, ना मेरे मन की, किसके मन में क्या चल रहा है उसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूँ आरओ एग्ज़ाम 2024 को लेकर। देखिए, आरओ एग्ज़ाम कितने शिफ्ट में होगा इसके संबंध में अगर आपको कोई जानकारी दे रहा है तो कोई तीर नहीं मार रहा है। आरओ एग्ज़ाम का शिफ्ट जो है 5 लाख कैंडिडेट से ऊपर होने पर निर्धारित किया जाएगा, यानी कि 5 लाख से अधिक कैंडिडेट है तो दो शिफ्ट में परीक्षा होगी, 10 लाख से अधिक कैंडिडेट है तो 3 शिफ्ट में परीक्षा हो सकती है, इसमें बड़ी बात नहीं है, या तो आयोग पर निर्भर करता है। तो आप आर ओ आर ओ की तैयारी करें तो इन सब बातों पर ध्यान ना, ध्यान ना देते हुए अपनी तैयारी पर आपको ध्यान देना चाहिए। UPSSSC की बड़ी अपडेट बता दूँ, जब तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में नए अध्यक्ष नहीं आएँगे तब तक हो सकता है कि नई विज्ञापन ना आए, हो सकता है, कंफर्म नहीं हो सकता है। अब किन भर्तियों पर चर्चा होगी अध्यक्ष के आने के बाद? एक लेखपाल भर्ती पर चर्चा होगी, एक लोअर पीसीएस भर्ती पर चर्चा होगी, एक जूनियर असिस्टेंट कनिष्ठ सहायक भर्ती पर चर्चा हो सकती है। इन तीन भर्तियों पर चर्चा हो सकती है, जिस पर डिसीजन हो गया उसका विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं कि फिर 2023 से लोअर नहीं आ सकता है, या डिसीजन के ऊपर निर्भर करता है। तो लोअर लेखपाल और कनिष्ठ सहायक की जो भर्ती है जिसका अध्यासन UPSSSC को प्राप्त है उस पर जो है निर्णय लिया जा सकता है। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको इसलिए देता हूँ जिससे आप भ्रमित ना हों।
बाकी कुछ लोग कहेंगे कि यहाँ से जानकारी हो गया, यहाँ से जानकारी हो गया। जानकारी वही आपको मिलनी चाहिए जो पूर्ण रूपेण सटीक और सही हो। मेरा कर्तव्य बनता है कि आप तक सबसे ऑथेंटिक जानकारी पहुंचाऊं, वही जानकारी दूं जो पूर्ण रूपेण सत्य हो। अब ये स्टेट को लेकर जो बताया गया है, सत्ताईस हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर जो बताया गया, UP POLICE EXAM को लेकर जो बताया गया है, या आर ओ आर ओ एग्ज़ाम को लेकर जो मेरे द्वारा बताया गया है, इसमें एक भी प्रतिशत आपको असत्यता नहीं मिलेगी। आप इसका जांच परख कर सकते हैं। कुछ ऐसी बातें होती हैं जिस पर आपको दिमाग लगाना चाहिए। आप लोग से कोई कह दिया कि तीन शिफ्ट में परीक्षा होगा, चार शिफ्ट में, तो भैया पाँच लाख से अधिक कैंडिडेट जिस परीक्षा में होंगे उसे दो शिफ्ट में कराया जा सकता है। दस लाख से अधिक कैंडिडेट जिस परीक्षा में होंगे उसे तीन शिफ्ट में कराया जा सकता है। इसमें बड़ी बात कौन सी है? और आपको यह भी मालूम होगा, इसमें भी कोई नई बात नहीं है। नॉर्मलाइजेशन के बारे में अगर आपको कोई कुछ कहता है तो कहिए कि भैया दो या दो से अधिक शिफ्ट में होने वाली समस्त परीक्षाओं में नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को अपनाया जाएगा। तो इसमें भी हिचकने हिचकने वाली कोई बातें नहीं है। तो ये सब साधारण चीज़ है, कुछ यूनिक आपको बताना चाहता हूँ। और जहाँ तक रही नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात, जैसा कि मैंने ऊपर चर्चा किया है, तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जो है उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से ही आना है, सभी को पता है। और उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में जब तक अध्यक्ष नहीं आएंगे, पुरानी भर्तियों पर निर्णय नहीं होगा, तब तक नई भर्ती की कोई शुरुआत नहीं है। इसलिए आप किसी की बातों पर ध्यान ना देते हुए, अगर आपने टी टी पी टी के लिए अप्लाई किया है, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई किया, तो उस पर ध्यान दीजिए। साथ साथ UP STET की भी तैयारी करिए, भले ही अगले वर्ष हो। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी तो देखा जाएगा। वैसे पच्चीस के पहले आने के कोई चांसेस अभी नहीं दिख रहे हैं। परीक्षा होने के चांस, विज्ञापन आप मान लीजिए विज्ञापन दो हज़ार चौबीस में ही जारी कर दिया और परीक्षा मई और जून जुलाई में हो तो क्या फ़ायदा विज्ञापन। विज्ञापन आए उसके तीन महीने बाद परीक्षा हो जानी चाहिए। तो बिग ब्रेकिंग न्यूज़ बता रहा हूँ, इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको देता रहता हूँ। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।